वही है मेन मंदिर भागे सदाम सरकार का हनमान जी का और यह जो मंदिर हो उनके गुरुदेयों का है और बहुत अच्छी सी लोकेशन है और आगे आप इस वीडियो में देखेंगे यहां की पूरी डीटेल तो इसकी इस वीडियो भी कंटिनिव यहां पर भी साय दुरुपने की विवस्ता है free of cost बागी सामान की जेमेदारी आपकी अपनी रहेगी और यहां जो आप देख रहे हैं यहां पर भोजन बंडाल है सभी के लिए निश्रुल को भोजन की विवस्ता इतनी ज्यादा भीड़ों मड़ती यहां पर कि इस फरीके की सिष्टम यहां पर लगाना लोग अच्छे होंगे तो आज मैं जा रहा हूं चत्तरपूर के गड़ा गाव में और यह बागेस और धाम के नाम से फेमर से जगे तो चलिए वीडियो में आगे चलते हैं थोड़ा सा रास्ता का इंस्ट्रक्शन आप देख लीजिए उसके बाद हम बागेस और दाम चलत है जबलपूर लखनव जी इस पर पास्ट तो आप बांदा जक्संदगर यह स्टेशन जी बांदा से आप बाई बस भी आ सकते हैं खजुरा हो वाई ट्रेन आने के लिए आपको बांदा तो महोगा में फिर बदलना पड़ेगा ट्रेन महोगा से आप खजुरा हो तक डारे यहां से बागवीजार दोस्तों और आज दिभड़े-डर लेतवरेगा ज़तवार्त है अच्छा किलो मितर बphonie से नियुक्थ किलो मीटर का। लगने वाला है यह लिए बहुत ज्यादा भीलाएं बहुत ही ज्यादा भीड़ा है यहां पर आ जनिवार और मंगलवार को भूबत कार्यलम महाप्रसादी की विवस्ता है यहां अपर है इस सीटाराम सीटा रहे की वुरस्ता यह फियो पॉष्क बाकि सामान की जेमेदारी आपकी अपनी रहे और यहां जो आप देख रहे हैं, यहां पर भोजन पंडाल है, सभी के लिए निश्रुल को भोजन की विवस्ता, अक्सर ऐसा होते नहीं कि आप धाम पर जाएंगे और आपको पंडिजी के दरसन हो जाएंगे, लेकिन यह मेरा सौभाग के था कि उस दिन धाम पर मुझे जैसी आराम है, सितार, बाइट्रेन, जी जी बाइट्रेन, यहां बहुत अच्छा दगा भी आपसे, जी, दिल्ली मुष्टी में पढ़ाता हूं, मैं सस्किल्द प्रोफेसर हैं, अप प्रोफेसर हैं, जी, दर्शन करने के लिए हैं, जाले जाएंगे, जी, बहुत आज दिन सनिवार होने के कारण पे, यहां पे बहुत ज्यादा बीड़ हो जाती है, इसलिए हमें रूट चेंज करके, वहां से क्या बंद कर दिया जाता है, गेट को सामने से, जब आप बाखी दिनों में आएंगे, जब गुरद्यों नहीं रहते हैं, उस टाम पे आपको आपको यहां से अलग-अलग रूट चेंज कर दिया आता है, धाम में जाने के लिए, इन बेरिकेट्स हो पयोग, मुक्यत, मंगलवार और सनिवार, और जब सास्तरीजी जब धाम पर आते हैं, उस समय क्या जाता है, और बाकी समय जब आप आएंगे न, तो आपको इतना भीड का सामना नहीं करना पड़ेगा, आप सीधे जाकर स्री बालाजी के दर्सन कर सकते हैं, वैसे तो मंदिर परिसर में वीडियो ग्रॉपिक करना अलाव नहीं है, फिर भी मैंने वीडियो बना और उसी के बाजू में स्री बालाजी अनुमान जी का मंदिर है, और उसी के बाजू में एक पेड़ है, ये थोड़ा रहस्स में पेड़ है यहां के बारे में मुझे उतनी जानकारी तो नहीं हैं, लेकिन यहां पर प्रेद बाधाओं का निवारण होता है, मंदिर परिसर यहां पर सबसे उचे इस्थान पर स्थीत हैं और यह मंदिर 1986 से यहां पर स्थात है और यहां पर जो है लोगों में अपनी अपनी मन्नतों के लिए आप पर नार्यल बांदा हुआ है आप भी यहां आके बांद शकते हैं और मंदीर पडिसयर में कैमरा अलाउव नहीं हैν इसलिए हम थार बाहर से बार कर रहे है आपके लिए और वो जो मंदिर है वो ही है मेन मंदिर भागे सदाम सरकार का हनवान जी का और यह जो मंदिर है वो उनके गुरुदेव का है और बहुत अच्छी सी लोकेशन है बहुत अच्छा लगा मुझे यहां पर आखेक की और आगे आप इस वीडियो में देखेंगे यहां की पूरी के साथ में चली दोस्तों आगे चलकर दिखते हैं देवी दरबार लगने वाला है कुछ लोग यहां पर जहरीले सापो का खेल दिखा कर और लोगों को इनके लिए दान दक्षना चड़ाओ इस प्रकार की हरकते करकर इसे ही अपना रोजगार का साधन बना रहे हैं तो सासन प्रसासन से निवे दना ऐसे लोगों पर कारवाई की जाए कड़ी से कड़ी कारवाई जो इन जीवों का इस्तमार कर रहे हैं दोस्तों गुरुदेव का देवी दरबार अभी स्टार्ट होने वाला है ज़क्त एप्रॉक्स दो बच्चु के हैं अभी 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 मंदिर परीसर की साथ परिक्रमा लगाने का बाद मुझे जानकरी हुई कि यहां पर गुरुदेव का आग्मन होने वाला है वैसे तो 21 परिक्रमा लगाते हैं बहुत से लोग अपने अपने इसाब से बट मैंने साथ ही लगाई उसके बाद में पुझ्ज स्री धिरेन सास्त गुरुदेव का आग्मन हुआ और यह जो आप भीड देख रहे हैं उनके पीछे पीछे यह सी चलते हुए आई है और इतनी जादा भीड हो जाती है यहां पर कि संभालना थोड़ा मुस्किल हो जाता है और इस प्रकार से जो दरबार लगा है यह उनका सेल्फ है यहां पर जो आप छोटी सी जो देख रहे हैं न मेटियों के विवस्ता करके ओपन ली ही दरबार चला जाता है और बाकी अगर स्थानों पर आप जो दरबार देखते हैं गुरुदेव का वहां पर उस लोकल के सासन प्रसासन पॉलिटीशन मिलकर उतने बड़े लेवल का दरबार ल लगाते हैं। तो बाला जी के बुणगान उटा रहा है। सब लोग जे जे कार करते हुए सब्सक्राइब लगे है। और हमें फता लगा कि बारा बजी के बाद आप लोगों ने भी यहां हाउस कुल कर ली ता अदभुत, अविस्वस्नि और अकलपनि यह तीनों सब्दों की परिवासा आपको बागेश और दामसरकारम देखने को मिलेगी। यहां वो सभी चीज़े देखने को मिलेगी जिन पर आज का मॉडरन साइंस बिलीव नहीं करता है। लेकिन यह चीज़े तभी होगे आपके साथ में वहाँ पर जब आपकी सरद्धा स्री हनुमान जी के साथ है। पुझ्जी गुरुदेव के द्वारा यहां पर आपको पर्चा भी बना के दिया जाता है। और पर्चा भी रेंडमली कहीं से भी पबलिक को उठाया। उस दिन मैंने देखा कि सच में यह चीज़े होती है जो हम टीव पर देखते हैं। यह एक्च्वल में सारी चीज़े यहां पर होती है रियालिटी में। और मैंने किसी पर्षन का यहां पर परचे का भी वीडियो बनाया हुआ है। जिससे गुरुदेव ने रेंडमली उठा लिया था किसी स्थान से। सिताराम। उदा से जाब आपको है। आपने सिर्फ और मन में नाम लिया था। आपकी अर्जी लग गए। आपको में शक्कर में मता आपको तुमारा परच्छा बनारेगा। मन की बात जानने मता ह। उसमें हमारा तो नमबर नहीं लख भाया तो इसका यह मत्तर नहीं कि हमारी आस्ता नहीं बालाजी में हम फिर भी उनके हैं अब वो हमारे हैं और आप भी आईए बागे को गाम कड़ा में और अगर आपको वीडियो में अच्छी लगे तो आप सब्सक्राइब कर सकते चैनल ठीके दोस्तों मुंता आपको नहीं वीडियो में तब आप सेले जैशिता हैं मामा जैशिता हैं जैशिता हैं